EnjoyCommerce channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आओ अभी आज के टॉपिक की शुरुआत करते हैं।
Hello everyone, किसी ने सही कहा है, रुकना मेरा काम नहीं, चलना मेरी शान है। आपके लिए बहुत ही खुशी की बात है, hssc के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की घोषणा पच्चीस दिसंबर को हरियाणा प्रदेश के सी एम ने की है। उसी घोषणा के अनुसार ग्रुप सी और डी की नौकरियों के लिए अब पास करना होगा Common Eligibility test. इसमें वन टाइम रजिस्ट्रेशन का प्रावधान किया गया है और हरियाणा के मुख्यमंत्री ने Common Eligibility test का पोर्टल भी लॉन्च कर दिया है। अब हरियाणा प्रदेश में जितने भी ग्रुप सी और डी की नौकरियां निकलेगी उनके लिए आपको सिर्फ एक बार पंजीकरण करवाना होगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको करवाना होगा और रजिस्ट्रेशन के उपरांत आपको मिलेगा अपना I D और अपना पासवर्ड। hssc के लिए Common Eligibility test वर्ष में कम से कम एक बार अवश्य होगा और नए वर्ष में दो हज़ार इक्कीस में भी यह एक बार अवश्य होगा। इस बात की घोषणा भी सरकार ने यहां पर आपके लिए की है। और आगे यदि सरकार चाहेगी तो इसे साल में दो बार करवाया जाएगा। और फीस की जहां तक बात है, ढाई सौ रुपये से पाँच सौ रुपये तक फीस यहां पर रखी गई है। कोई भी कैंडिडेट जो ग्रुप डी की नौकरियों के लिए अप्लाई करना चाहता है उसके लिए दसवीं पास होना जरूरी है और जो ग्रुप सी की नौकरियों के लिए अप्लाई करना चाहता है उसके लिए प्लस टू पास होना जरूरी है। और एक खुशखबरी आपके लिए है कि इस टेस्ट को जितनी मर्जी बार आप दे सकते हैं। एक बार आपने टेस्ट दिया, क्लियर नहीं हुआ तो आप दूसरी बार इस टेस्ट को दे सकते हैं। दूसरी बार आपका क्लियर नहीं हुआ, मेरिट में आप नहीं आए तो आप तीसरी बार इस टेस्ट को दे सकते हैं, चाहे इस टेस्ट को आप दस बार दें, तो ये भी छूट आपके लिए यहाँ पर रहेगी। तो इसलिए आप आज ही तैयारी शुरू कर दें। आप अपना भविष्य खुद लिख सकते हैं। आप भाग्यशाली हैं कि आप हरियाणा में पैदा हुए। hssc के इस Common Eligibility test में सीधा सीधा फायदा मेरिटोरियस कैंडिडेट्स को होने वाला है। इसमें कैंडिडेट का कोई नुकसान नहीं है। अब हरियाणा पढ़ेगा और हरियाणा बढ़ेगा, ये नियम हरियाणा पर लागू होगा। C E T common eligibility test में एग्जाम्स क्लियर का क्राइटेरिया निश्चित किया जाएगा। जैसे सौ नंबर का टेस्ट हुआ और साठ परसेंट नंबर लेने वाले को क्लियर का सर्टिफिकेट देंगे और जो कैंडिडेट्स टेस्ट क्लियर करेंगे उनको आगे आने वाले समय में नौकरियां मिलेंगी। जो टेस्ट क्लियर नहीं करेगा उसे नौकरी नहीं मिलेगी। मान लीजिए पहली बार आपका स्कोर आया पैंसठ परसेंट, सौ में से पैंसठ नंबर आपने लिए तो पैंसठ आपका स्कोर हो गया, तो आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा पैंसठ परसेंट स्कोर का। और मान लीजिए फिर आप दोबारा से टेस्ट में अपीयर होते हैं और आप अपनी परसेंटेज को बढ़ा लेते हैं, वो बन जाती है सत्तर परसेंट, तो आपका जो स्कोर है वो सत्तर परसेंट मान लिया जाएगा। और यदि मान लीजिए आप दोबारा टेस्ट देते हैं और आपका स्कोर घटकर रह जाता है पचपन परसेंट, तो पचपन परसेंट को नहीं बल्कि पैंसठ परसेंट जो आपका स्कोर आपने बनाया था उसी को आगे नौकरियों के लिए कंसीडर किया जाएगा। ये भी आपके फायदे की बात है। Common Eligibility test आपके लिए अवसर लेकर आया है और इस अवसर का आपको फायदा उठाना चाहिए। जहां तक इस टेस्ट के सिलेबस की बात है, इसमें सत्तर प्रतिशत जी एस यानी कि जनरल अवेयरनेस के, रीजनिंग के, मैथ्स के, करंट अफेयर्स के, इसमें साइंस के क्वेश्चन भी आ गए, कंप्यूटर के क्वेश्चन भी आ गए, इंग्लिश के क्वेश्चन भी आ गए, हिंदी के क्वेश्चन भी आ गए। तो सत्तर प्रतिशत में इन सब को शामिल किया जाएगा। और इसमें तीस प्रतिशत हरियाणा प्रदेश का जी के, हरियाणा प्रदेश का इतिहास है, वो उसमें देखने को मिलेगा। इसे भी आप आसानी से तैयार कर सकते हैं। यदि आप Common Eligibility test के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो ऑनलाइन इसका रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लिंक देख सकते हैं, वहां से आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपसे अपना मोबाइल नंबर ही पूछेगा, मोबाइल नंबर आप भरेंगे तो ओ टी पी आएगी, ओ टी पी आप भरेंगे तो फिर स्टेप बाय स्टेप आपने जो है पूरा फॉर्म फिलअप करना है। और बीच में अगर यदि आप चाहते हैं कि मैं इसको आधे फॉर्म को बाद में भरूंगा तो उसको सेव एज ड्राफ्ट करके आप उसको छोड़ दें, फिर दोबारा से आप उसके ऊपर जाएंगे, फिर फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहीं से फिर खुलेगा फॉर्म और आगे आप जो है अपनी इंफॉर्मेशन वहां पर फिलअप कर सकते हैं। हरियाणा प्रदेश में रहने वाले कैंडिडेट्स के लिए परिवार पहचान पत्र इसमें रजिस्ट्रेशन के लिए आवश्यक माना गया है, तो आप अपना परिवार पहचान पत्र बनवा लें और जैसे ही आप जो है उसमें अपनी I D fill up करेंगे तो ऑटोमेटिक ये आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन सारी की सारी फिलअप ये अपने आप ही कर लेगा। लेकिन दूसरी स्टेट्स के जो कैंडिडेट हैं उनको ये सब जानकारियां अपनी मैनुअली फिलअप करनी पड़ेंगी। तो Common Eligibility test लागू होने के बाद आगे ग्रुप डी की सर्विसेज के लिए कोई भी और टेस्ट वहां पर नहीं देना पड़ेगा। लेकिन ग्रुप सी के लिए डिपार्टमेंट की तरफ से टेस्ट आपका लिया जा सकता है। जैसे लाइनमैन की नौकरी के लिए आपने अप्लाई किया है तो लाइनमैन का वहां पर टेस्ट हो सकता है। टाइपिस्ट के लिए आपने अप्लाई किया तो टाइप का टेस्ट वहां पर हो सकता है। और एक सूचना मैं आपको बता दूं कि जो कर्मचारी पहले से हरियाणा गवर्नमेंट में लगे हुए हैं और वो अपनी नौकरी बदलना चाहते हैं, उनको एन ओ सी लेने की आवश्यकता वहां पर नहीं पड़ेगी। सिर्फ उनको अपने डिपार्टमेंट में एप्लीकेशन देनी है कि मैं इस नौकरी के लिए अप्लाई करना चाहता हूं और जो है Common Eligibility test के लिए मैं यहां पर फॉर्म फिलअप कर रहा हूं, अपना रजिस्ट्रेशन करवा रहा हूं। एन ओ सी की आवश्यकता वहां पर नहीं पड़ेगी। ये अब जो है हरियाणा प्रदेश के कर्मचारियों को छूट दी गई। ग्रुप डी की नौकरियों में सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के आपको मैक्सिमम दस नंबर मिलेंगे यदि आप उसके लिए एलिजिबल हैं। ठीक इसी प्रकार से ग्रुप सी की नौकरियों के लिए पांच नंबर आपको सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया में मिलेंगे यदि आप उसके लिए एलिजिबल हैं। जहां तक आयु की बात है, कम से कम सत्रह वर्ष की उम्र का कैंडिडेट ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। मैक्सिमम एज यहाँ पर बयालीस इयर्स रखी गई है और जो डिफरेंट कैटेगरीज हैं, एस सी के लिए फाइव इयर्स की छूट है, बी सी के लिए वहां पर थ्री इयर्स की छूट है। तो वो जोड़ करके आपने देख लेना है कि आपकी उम्र मैक्सिमम वहां पर कितनी बनती है। जहां तक एक्सपीरियंस की बात है, एक साल का एक्सपीरियंस आपका है तो उसके पॉइंट फाइव मार्क्स आपको मिलेंगे, आधा नंबर आपको मिलेगा। और सोलह साल आपने सर्विस की तो आठ नंबर आपको उसमें ग्रुप डी में इसके मिल सकते हैं। न्यूज़ के माध्यम से एक और बात यहाँ पर सामने आई है, Common Eligibility test की जो वैलिडिटी रहेगी वो तीन साल की रहेगी। तीन साल तक ग्रुप सी और डी की जो नौकरियां निकलेंगी उनमें आप जो है अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यदि आप दोबारा टेस्ट देना चाहते हैं तो दोबारा फीस आपने भरनी पड़ेगी, जैसे एस्टेट में होता है। और इस नए साल में ये जो टेस्ट होगा जून के महीने में टेस्ट ये रखा गया है और जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपका होगा लास्ट डेट इसमें इकतीस मार्च रखी गई है और इस डेट को आगे बढ़ाया भी जा सकता है, लेकिन आप इकतीस मार्च तक ही अपना रजिस्ट्रेशन सुनिश्चित कर लें। और न्यूज़ के माध्यम से ये भी बताया गया है, स्कूल और कॉलेज के रिजल्ट्स आने के उपरांत भी कैंडिडेट्स को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के लिए चांस दिया जाएगा ताकि वो भी अपना फॉर्म यहाँ पर फिलअप कर सके। पुरानी भर्तियां जो अब चल रही हैं, जिनकी प्रोसेस चल रही है, उनकी भर्ती पुराने पैटर्न पर होंगी, उनका Common Eligibility test से कोई संबंध नहीं है। और एक बात और उभर कर सामने आ रही है कि आप अपना स्कोर कभी भी किसी भी टाइम देख सकते हैं और यही नहीं, अपना स्कोर नहीं, आप किसी दूसरे का स्कोर भी देख सकते हैं और कितने भी कैंडिडेट्स का स्कोर आप देख सकते हैं, किसी प्रकार की कोई मनाही वहां पर नहीं की जाएगी। और जो आप इसमें फॉर्म फिलअप करेंगे उसे आप एडिट भी कर सकते हैं। जैसे आप पहले टेंथ पास हैं, फिर आपने प्लस टू कर ली है, तो प्लस टू आपने कर ली है तो आप जो है इसके अंदर अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन में जा करके प्लस टू पास की इंफॉर्मेशन आप वहां पर फिलअप कर सकते हैं। आपके स्कोर में आपके सोशियो इकोनॉमिक के नंबर भी इसमें जोड़ दिए जाएंगे और नंबर जोड़ने के बाद जो स्कोर आपका बनता है उसी आधार पर आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। ये भी आपके लिए खुशी की बात। जैसे ही आपको नौकरी मिल जाती है तो नौकरी मिलते ही Common Eligibility test की डिटेल वहां से डिलीट कर दी जाएगी। यदि बाद में आप कोई दूसरी नौकरी पर जाना चाहते हैं तो Common Eligibility test के लिए आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और दोबारा से आपने टेस्ट देना होगा, क्योंकि नौकरी मिल जाने के उपरांत आपका डाटा वहां से डिलीट कर दिया जाता है। मैं सभी कैंडिडेट से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आज से ही अपनी तैयारी शुरू कर दें, आज से ही जीवन में मंजिल के लिए चलना शुरू कर दें। कहा भी गया है, चलो तो मंजिलें ही मंजिलें हैं और रुको तो फासला ही फासला है।
इस आशा और उम्मीद के साथ कि आपने अपने आसपास सकारात्मकता का माहौल बनाया हुआ है और आज का ये टॉपिक आपको जो है पसंद आया है, इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने मित्र दोस्तों में चर्चा अवश्य करें ताकि सभी को इसका लाभ मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद। Have a nice day.